तो hey guys welcome back to a new video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको जो एक best android emulator बताने वाला हूं जो कि आपके लो एंड पीसी में इजीली चल जाएगा। इस वीडियो में मैं आपको जो ant app player emulator देने वाला हूं जो कि आपके लो एंड पीसी के लिए बेस्ट होगा एंड इसमें आप जो free fire और free fire मैक्स गेम दोनों को जो इजीली प्ले कर पाओगे। इसमें आपको जो एंड्रॉइड वर्जन 5.1 देखने को मिल जाता है जो कि लो एंड पीसी के लिए बेस्ट होने वाला है और साथ ही आपको जो इसमें कोई भी लैग वगैरह या फिर क्रैश प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। आप जो इसमें स्मूथली गेम को प्ले कर पाओगे। मैंने इस एमुलेटर में दो तीन दिन तक काफी सारे गेम को टेस्ट किया है, मुझे जो इसमें कोई भी लैग वगैरह देखने को नहीं मिला है। तो अब इस एमुलेटर को कैसे इंस्टॉल करते हैं इसका सारा प्रोसेस मैंने इस वीडियो में बता रखा है। तो अब आप जो यहाँ पर वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को स्किप मत करना। यहाँ पर मैं आपको जो स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताने वाला हूँ। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप क्या करना है कि यहाँ पर मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इस एमुलेटर का लिंक दे दूंगा, आप जो सिंपली वहाँ से जाकर के इसे डाउनलोड कर लेना। आप जैसे ही डाउनलोड कर लोगे तो अब आप क्या करना है कि आप जो सिंपली इस एमुलेटर को यहाँ पर ओपन कर लेना। तो कुछ इस प्रकार का यहाँ पर इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा। ये एमुलेटर जो आपको यहाँ पर चाइनीज लैंग्वेज में देखने को मिलेगा। तो अब आप क्या करना है कि यहाँ पर मैं आपको जैसा जैसा स्टेप बताऊंगा आपको वैसे फॉलो करना है। तो आपको सिंपली क्या करना है कि यहाँ पर आप इंस्टॉल पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो है बाय डिफॉल्ट आपके लोकल ड्राइव सी में इंस्टॉल हो जाएगा। अगर आप इसे और किसी फाइल लोकेशन में इंस्टॉल करना चाहते हो तो आप जो यहाँ पर इस पर क्लिक करके यहाँ से फाइल लोकेशन चेंज कर सकते हो। तो जैसे कि मैं जो यहाँ पर सी ड्राइव में एक न्यू फोल्डर में इसे इंस्टॉल कर लेता हूँ। Then file location select कर लेने के बाद सिंपली यहाँ पर इंस्टॉल now पर क्लिक कर देना। तो यहाँ पर जो है एमुलेटर इंस्टॉल होने लग जाएगा। तो अब आप यहाँ पर वेट करना एक से दो मिनट, यहाँ पर जो है एमुलेटर इंस्टॉल हो रहा है। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो ये एमुलेटर इंस्टॉल हो चुका है एंड यहाँ पर डेस्कटॉप पर इसका एक शॉर्टकट भी आ चुका है। तो यहाँ पर आपको जो ये वाला शॉर्टकट मिलेगा जो कि यहाँ पर ये लॉन्चर फाइल होगा और यहाँ पर ये दूसरा वाला शॉर्टकट जो है यहाँ पर ये इसका मल्टी इंस्टेंस वाली फाइल होगी। तो आप चाहो तो आप जो यहाँ पर इसका नाम चेंज कर लेना, जैसे कि मैं यहाँ पर ant app player लिख देता हूँ एंड यहाँ पर नीचे वाले में जो आप जो यहाँ पर मल्टी इंस्टेंस मैनेजर लिख देना। Then उसके बाद क्या करना है कि यहाँ पर लॉन्च का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर देना। तो यहाँ पर जो है एमुलेटर लॉन्च हो जाएगा। तो जैसे कि अभी आप देखोगे यहाँ पर जो है एमुलेटर ओपन हो चुका है एंड कुछ इस प्रकार से हमें इसका इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो अभी हम सिंपली क्या करेंगे कि यहाँ पर जैसे ही ये एमुलेटर इंस्टॉल हो जाएगा तो हम जो यहाँ पर सबसे पहले इसका लैंग्वेज चेंज कर लेंगे। तो हम जो यहाँ पर इसको इंग्लिश लैंग्वेज में करेंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि यहाँ पर थ्री डॉट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन में आना और यहाँ पर लास्ट में आपको जो है लैंग्वेज का ऑप्शन मिल जाएगा। आप जो सिंपली यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेना। Then उसके बाद क्या करना है कि यहाँ पर सेव पर क्लिक करना और यहाँ से जो इसे रीस्टार्ट कर लेना। तो यहाँ पर जो ये एमुलेटर इंग्लिश लैंग्वेज में हो जाएगा। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो ये एमुलेटर इंग्लिश लैंग्वेज में हो चुका है। यहाँ पर जो ये इसका नाम जो यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज में आ चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे कि हम जो यहाँ पर इसकी कुछ सेटिंग भी करेंगे। तो इसके लिए अभी आप क्या करना है कि आप जो यहाँ पर दोबारा से इसकी सेटिंग को ओपन कर लेना। Then उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पर बेसिक में आपको एग्जिट ऑप्शन का ऑप्शन मिलेगा। तो आप क्या करना है कि आप जो यहाँ पर इसे डायरेक्ट एग्जिट पर सेलेक्ट कर लेना। Then उसके बाद आप यहाँ पर एडवांस में आना और यहाँ पर आप क्या करना है कि अगर आपके पास लो एंड पीसी है तो आप जो यहाँ पर सबसे कम रेजोल्यूशन रख लेना। तो जैसे कि मैं अभी जो यहाँ पर ट्वेल्व एट्टी रेजोल्यूशन रख लेता हूँ, अगर आपके पास लो एंड पीसी है तो आप जो यहाँ पर नाइन सिक्सटी रेजोल्यूशन रख लेना। उसके बाद सीपीयू कोर में अगर आपके पीसी में टू कोर है तो आप जो यहाँ पर वन कोर को सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद रैम में आपको क्या करना है कि अगर आपके पीसी में चार जीबी रैम है तो आप यहाँ पर दो जीबी रैम को सेलेक्ट कर लेना एंड आठ जीबी रैम है तो आप जो यहाँ पर चार जीबी रैम को सेलेक्ट करना। तो मेरे पीसी में चार जीबी रैम है तो मैं यहाँ पर दो जीबी रैम को सेलेक्ट कर लेता हूँ। एंड उसके बाद बाकी जो सेटिंग है उसको आपको कुछ नहीं करना है, जैसे वैसे रहने देना है। आपको सिंपली यहाँ पर सेव पर क्लिक करना है और यहाँ से एमुलेटर को रिस्टार्ट कर लेना है। तो यहाँ पर आपने जो भी सेटिंग की होगी वो जो अप्लाई हो जाएगी। Now emulator restart हो जाने के बाद अब आपको क्या करना है कि यहाँ पर मैं आपको कुछ सेटिंग बताऊंगा जिसको आपको यहाँ पर फॉलो करना है। जिसके लिए हम क्या करेंगे कि हम जो यहाँ पर सेटिंग को ओपन कर लेंगे एंड यहाँ पर मैं आपको जो जो सेटिंग बताऊंगा अब आपको यहाँ पर फॉलो करना है। इतनी सेटिंग कर लेने के बाद अब आप सिंपली क्या करना है कि यहाँ पर बैक आ जाना एंड अब हम क्या करेंगे कि हम जो इसमें free fire गेम को इंस्टॉल कर लेंगे। तो इसके लिए अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर आपको एपीके का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करना और यहाँ पर मैं आपको free fire गेम की एपीके फाइल का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप जो वहाँ से जाकर के डाउनलोड कर लेना। Then उसके बाद यहाँ पर free fire गेम की एपीके फाइल को सेलेक्ट कर लेना एंड यहाँ पर ओपन पर क्लिक कर देना। तो यहाँ पर जो एपीके फाइल इंस्टॉल होने लग जाएगा। तो अब आप यहाँ पर पाँच से दस सेकेंड वेट कर लेना, यहाँ पर जो एपीके फाइल इंस्टॉल हो जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है free fire गेम इंस्टॉल हो चुका है। तो अब आपको सिंपली क्या करना है कि यहाँ पर आपको गेम को ओपन कर लेना है। तो चलिए फिर मैं जो यहाँ पर डायरेक्ट गेम को ओपन कर लेता हूँ, आप जो यहाँ पर ओपन कर लेना। तो यहाँ पर जो है गेम इजिली ओपन हो जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है free fire गेम ओपन हो चुका है एंड यहाँ पर जो आपको कोई भी एरर वगैरह या फिर डाउनलोड फेल्ड एरर वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर जो इजिली गेम ओपन हो जाएगा। लेकिन आपको यहाँ पर एक प्रॉब्लम आएगा, जब आप यहाँ पर फेसबुक से इसे लॉगिन करोगे तो आपको जो कुछ इस प्रकार का एरर शो करेगा। तो अब इस एरर को कैसे सोल्व करते हैं इसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बना रखी है, आप जो इस वीडियो को देख सकते हो। इस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जो वहां से जाकर के देख लेना। Then उसके बाद क्या करना है कि आप जो यहाँ पर गेम को ओपन कर लेना, तो यहाँ पर जो गेम ओपन हो जाएगा। तो जैसे कि अभी मैंने यहाँ पर गेस्ट अकाउंट से यहाँ पर free fire गेम को ओपन कर लिया है, आप जो यहाँ पर गेम को ओपन कर लेना। Now free fire game को ओपन कर लेने के बाद अब आप क्या करना है कि आपको जो यहाँ पर सबसे पहले इसकी की मैपिंग कर लेनी है। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि आपको जो यहाँ पर सेटिंग में जाना है, यहाँ पर कंट्रोल में जाना है और यहाँ से कस्टम एचयूडी को ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर की मैपिंग का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करना तो यहाँ पर की मैपिंग ओपन हो जाएंगी। एंड अब आप क्या करना है कि यहाँ पर आपको पहले से बाय डिफॉल्ट की मैपिंग मिल जाती है, तो अब आप यहाँ पर जैसे मर्जी अपने हिसाब से की मैपिंग रखना चाहते हो आप जो यहाँ पर रख लीजिएगा। एंड इसमें आपको जो माउस को लॉक करने के लिए आपको यहाँ पर कंट्रोल बटन का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप जो यहाँ पर माउस को लॉक अनलॉक करने के लिए यहाँ पर कंट्रोल बटन का यूज कर सकते हो। एंड उसके बाद अब आप जैसे ही यहाँ पर की मैपिंग कर लेना तो आप जो यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देना तो यहाँ पर की मैपिंग सेव हो जाएंगी। ना उसके बाद अब आप क्या करने के आप जो यहाँ पर बैक आ जाना और यहाँ पर डिस्प्ले वाले ऑप्शन में आ जाना। एंड अब अगर आपके पीसी में यहाँ पर गेम जो लैग करता है तो आप सिंपली इसे स्मूथ और नॉर्मल पर प्ले करना, या फिर अगर आपके पास थोड़ा अच्छा पीसी है तो आप यहाँ पर स्टैंडर्ड में गेम को प्ले कर सकते हो। तो अब आप जो इसमें इजीली गेम को प्ले कर सकते हो, यहाँ पर आपको कोई भी एरर वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए फिर आज के लिए बस इतना ही। अब अगर आपको फिर भी इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो आप जो मुझसे कमेंट में पूछ सकते हो। तो चलिए फिर अब मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।